हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया, मस्त रहिए, क्योंकि आज IT award है, indian television academy award 2023 का, जहां पे आपको खुशी भी बहुत हो जाएगी और काफ़ी फैंस है जो निराश भी हो जाएंगे। जिन्हें जब से ज़्यादा वोटिंग हुई है वो नॉमिनेट की लिस्ट में आ गए हैं। अब देखना है कि आपने उन्हें वोटिंग करके क्या वाकई उनके हाथों में आइडिया की ट्रॉफी आएगी। भाई जो है लगातार ट्विटर पे ये ट्रेंड होने वाला अवार्ड काफ़ी चर्चाओं में छाया हुआ है। आज इसका रेड कारपेट है, लेकिन जो आपको स्टारों की परफॉर्मेंस है वो तो आपको फर्स्ट जनवरी को देखने को मिलेगी, ताकि आप न्यू ईयर पे कहीं ना जाकर घर में ब्लैंकेट के अंदर बैठकर हाथों में रिमोट लेकर अवार्ड फंक्शन का मज़ा ले सकें। भाई न्यू ईयर आजकल ऐसे ही सेलिब्रेट होता है। हमारे टाइम में तो क्या होता है, गाजर का हलवा बनता था, घर में जो है मेहमानों को बुला लिया जाता था, नया साल भी ऐसे मनाया जाता था जैसे कोई शादी का ओकेशन हो। चलिए, लेकिन अवार्ड फंक्शन का मज़ा अलग होता है। लेकिन आजकल अवार्ड फंक्शन का मज़ा थोड़ा सा क्रेज़ कम हो गया है, क्योंकि सोशल मीडिया जब से इतना ज़्यादा हो गया है, कहीं ना कहीं अवार्ड फंक्शन हो या कुछ भी हो, उनका क्रेज़ कम हो गया है। क्योंकि पहले आप घर में बैठकर जब नॉमिनेट लिस्ट देखते थे तो पक्का कहते थे पक्का इसको ही अवार्ड मिलेगा, पक्का इसको ही मिलेगा। फिर दूसरा कहता था नहीं यार इसको मिलेगा, और फिर अचानक ऐड आ जाते थे और आप उन ऐडों को मजबूरी में देखते थे, क्योंकि आपको विनर लिस्ट जो देखनी होती थी। और जब वो कहते थे, फिर एक गेस्ट को बुलाते थे, उनके थ्रू जो है वो अवार्ड दिलवाते थे, तो हम कहते थे यार जल्दी बोल दो ना, किसी किसी बुला रहे हैं, तो फिर वो बोलते थे वो हैं। तो ऐसे में जिस पे कैमरा ज़्यादा होता था हम कहते थे पक्का इस पे कैमरा ज़्यादा हो रहा है, इसी को ही मिलेगा। तो वो क्रेज़ शायद मैंने नहीं देखा, वो सभी ने देखा है जो अवार्ड फंक्शन काफ़ी पसंद करते हैं। लेकिन आजकल अवार्ड फंक्शन का क्रेज़ कम हो गया है, क्योंकि आपके हाथों में मोबाइल है। जैसे अब आज रेड कारपेट है तो आपको पहले ही पता चल जाएगा बेस्ट एक्टर का अवार्ड उसे मिला है, बेस्ट सपोर्टिंग का रोल उसे मिला है, बेस्ट फीमेल एक्टर का अवार्ड उसे मिला है। तो ये सब आपको पहले ही पता चल जाएगा। लेकिन जिस दिन अवार्ड होगा सिर्फ आपके मन में एक क्रेज़ होगा, कौन कैसा लग रहा है अवार्ड फंक्शन में। या फिर हम ये कहें कि यार पहले से पता है यार बेस्ट एक्टर का तो इसको जाना है, ये तो पता ही है। तो लेकिन जो है वो क्रेज़ तो चलो ख़त्म हो गया, लेकिन एक क्रेज़ होता है कि उनकी परफॉर्मेंस देखना, वो तो आपको उसी दिन नज़र आती है जब वो रिलीज़ किया जाता है। तो यही है IT award या बाकी अवार्ड की कहानी। लेकिन यहाँ मैं बात कर रही हूँ IT award आपको फर्स्ट जनवरी को ही देखने को मिलेगा, लेकिन उससे पहले आपको सारी विनर लिस्ट आज ही पता चल जाएगी। आज नाइट में आपको रेड कारपेट पे सभी सितारे देखने को मिलेंगे जो भी अवार्ड फंक्शन का हिस्सा होगा। अब किसके हाथों में ट्रॉफी होगी बेस्ट एक्टर की और किसके हाथों से छूट जाएगी बेस्ट एक्टर की ट्रॉफी, वो कौन से सितारे हैं। देखिए ट्विटर पे लगातार IT award trend हो रहा है, जो कि ये काफ़ी बड़ा अवार्ड है। बात करते हैं कि बेस्ट एक्टर में Harshad Chopda सबसे ज़्यादा ट्विटर पे ट्रेंड हो रहे हैं।
वैसे तो बहुत सारे बेस्ट एक्टर्स को इन्होंने नॉमिनेट किया है, टॉप फाइव को इन्होंने नॉमिनेट किया है। अब वो नॉमिनेट लिस्ट में जो है सबसे पहले आपके adan khan आते हैं, जिन्हें आप कथा जैसे शो में देख चुके हैं। फिर आते हैं आपके प्यारे से harshad arora, जिन्हें आप जो हैं देख चुके हैं गुम है किसी के प्यार में आ, साई जोशी के पति का रोल करते हुए। फिर आते हैं आपके प्यारे Harshad Chopda, जिन्हें ये रिश्ता की वजह से जो है नॉमिनेट किया है। फिर आते हैं आपके nakkul mehta, जिन्हें बड़े अच्छे लगते को नॉमिनेट किया है। लेकिन nakkul mehta को ये हमेशा नॉमिनेट करते हैं, या तो ये कहें फैंस उनके बहुत ज़्यादा हैं और उन्हें प्यार भी बहुत देते हैं। फिर किया है shudansu panday को, वनराज शाह को अनुपमा में। तो ऐसे में ये फाइव एक्टर्स नॉमिनेट हुए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा वोटिंग अगर किसी को हुई है वो है आपके Harshad Chopda और nakkul mehta. इनको सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई है। अगर बात करें सबसे ज़्यादा ट्विटर पे ट्रेंड कौन हुआ है, तो सबसे ज़्यादा Harshad Chopda ट्विटर पे ट्रेंड हुए हैं। एक तो ये रिश्ता से ये एग्जिट हुए हैं, दूसरा जो है चर्चाओं में छाए हुए हैं, और तीसरा जो है ये परफॉर्मेंस भी कर रहे हैं IT award में। आपकी pranali rathod के साथ आपको इनकी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। लास्ट ईयर 2022 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड Harshad Chopda लेकर जा चुके हैं। तो क्या इस साल भी 2023 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड Harshad Chopda लेकर जाएंगे? जब Harshad Chopda ने ये रिश्ता क्या कहलाता का लास्ट शूट किया था, उन दिनों ये खबर काफ़ी उड़ी थी कि Harshad Chopda IT award में परफॉर्मेंस करेंगे और जो है उन्हें अवार्ड भी मिलेगा। तो ऐसे में जो है ये न्यूज़ काफ़ी तेज़ी से वायरल हुई थी। चलिए अवार्ड फंक्शन का तो जो है हमने देख लिया है, कल उन्होंने परफॉर्मेंस किया है और कल हर्षाली सबसे ज़्यादा ट्विटर पर ट्रेंड हुए हैं। लेकिन बात करते हैं क्या इस साल भी बेस्ट एक्टर का अवार्ड IT award की तरफ से जो है ये रिश्ता क्या कहलाता कि थर्ड जनरेशन Harshad Chopda को ही जाएगा, ये तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। लेकिन 90% यही कहा जा रहा है कि Harshad Chopda के हाथों में ये ट्रॉफी जाएगी। अब बात आती है आपकी बेस्ट एक्ट्रेस के लिए। यार बेस्ट एक्ट्रेस के लिए जो है आपकी नॉमिनेट लिस्ट पहले बताते हैं आपको किसको किया है। अदिति देव शर्मा कथा की एक्ट्रेस है, बहुत बेस्ट एक्टर है। और फिर किया है आपकी ashi singh को, जिन्हें आप मीत में देख चुके हैं, ये उन दिनों की बात जैसे शो में देख चुके हैं। फिर किया है pranali rathod को, फिर किया है pranali rathod यानी कि आपकी अक्षरा को, फिर किया है आपकी शिवांगी जोशी को, और फिर किया है आपकी Tejasswi Prakash को। तो ये जो है इन्होंने नॉमिनेट लिस्ट निकाली है, ये काफ़ी खुश कर दिया है फैंस को। जब फैंस ने नॉमिनेट लिस्ट देखी कि Tejasswi Prakash का नाम है, लास्ट टाइम Tejasswi Prakash का इन्होंने जो है नॉमिनेट में भी लिस्ट में नाम नहीं दिया था, जहां पे Tejasswi Prakash नागिन में नजर आई थी और काफ़ी हाई वोल्टेज के साथ वोटिंग हुई थी, लेकिन वहां पे जब नॉमिनेट लिस्ट में उनका नाम नहीं देखा तो फैंस ने इस अवार्ड को फेक अवार्ड कहा। तो ऐसे में जो है फैंस नाराज हो गए। लेकिन इस बार जब तेजस्वी को उन्होंने नॉमिनेट देखा तो फैंस की खुशी दुगनी हो गई और ट्विटर पे लगातार IT award को ट्रेंड किया। तो ऐसे में सबसे ज़्यादा वोटिंग अगर हुई है बेस्ट एक्टर में तो वो है आपकी प्यारी Tejasswi Prakash और आपकी प्यारी शिवांगी जोशी।
इनको सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई है, तो क्या बेस्ट एक्टर्स का अवार्ड जो है इस बार Tejasswi Prakash को जाएगा? अगर सोशल मीडिया की मानो तो कहा जा रहा है Tejasswi Prakash शायद आपको परफॉर्मेंस भी करती हुई नजर आएंगी IT award में। ऐसे में जो है बात करें कि लास्ट ईयर 2022 में बेस्ट एक्टर्स का अवार्ड रूपाली गांगुली को गया था, तो इस बार किसे जाने वाला है? डियर अगर सोशल मीडिया की मानो या तो शिवांगी जोशी के हाथों में ट्रॉफी जाएगी या फिर Tejasswi Prakash के हाथों में ट्रॉफी जाएगी। अब देखना बनता है कि फैंस की वोटिंग के थ्रू ही क्या ये अवार्ड निकलेगा या फिर से फैंस नाराज हो जाएंगे। तो ऐसे में ITA award night में जो है विनर लिस्ट आपको पता चल जाएगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, ताकि नाइट में जब रेड कारपेट हो तो मैं आपको बता सकूं कि किसको कौन सा अवार्ड मिला है। बाकी जानकारी के लिए डियर लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।